नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं दोस्तों आपके साथ जायसवाल सर। दोस्तों शिक्षक भर्ती के चैनल Jaiswal Coaching Center पर आप सभी का भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का सभी भाई बहन शिक्षक बंधु का स्वागत अभिनंदन है। दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में हम आपके हिंदी की भाषा की बात करेंगे, हिंदी लैंग्वेज की बात करेंगे। ये आपका मॉडल पेपर रहने वाला है, सभी मॉक टेस्ट रहेंगे। आपके सिलेबस के अनुसार सभी प्रश्नों का कंबाइंड किया गया है, सिलेक्शन किया गया है और टारगेट 30 में 30, क्योंकि आपको पता है अपठित गद्यांश पद्यांश से 15 प्रश्न आते हैं, प्लस आपके 15 शिक्षण शास्त्र के प्रश्न रहते हैं। इन दोनों का कंबाइंड क्लास है और आपके 15वीं क्लास है। इसकी पिछली क्लासेस देखना चाहते हैं तो आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। स्वास्थ्य ठीक नहीं है फिर भी हम क्लासेज यहाँ पे डेली चलेगी, क्योंकि Jaiswal Coaching Center राष्ट्रहित में शिक्षा की बात करते हैं दोस्तों, क्योंकि सिलेक्शन का नाम है प्रैक्टिस करना, क्लासेज अटेंड करना। तो चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। 15 प्रश्न आपके हैं दोस्तों। अब पहले हम ग्रामर यानी कि व्याकरण के रहने वाले हैं, फुल डिटेल के साथ व्याख्या साथ रहेंगे। गौरव शब्द में मूल शब्द है। दोस्तों जो आपका गौरव शब्द है इसमें मूल शब्द कौन सा है? तो आपके गौरव शब्द में मूल शब्द क्या है? गौर है, गौर है, गुरु है या गुरु हो जाएगा। आप लोग भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं सही आंसर क्या होगा। तो गौरव शब्द में मूल शब्द क्या हो जाएगा आपका? गुरु हो जाएगा। ठीक है, गुरु शब्द मूल होगा। गुरु धन आ बराबर गौरव है, बना हुआ है। ठीक है, आ आपके यहाँ पे क्या हो जाएगा? गुरु धन आ। आ यहाँ पे क्या है सभी लोग कमेंट करेंगे। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या स्क्रीन पर दिया गया प्रश्न है। महात्मयी शब्द है। दोस्तों जो महात्मय शब्द दिया है यहाँ पर वह क्रिया है आपकी, जातिवाचक है, व्यक्तिवाचक है या आपका भाववाचक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? महात्मय शब्द कैसा है दोस्तों? तो महात्मय शब्द आपका भाववाचक है। कैसा है? महात्मय शब्द जो है महात्मा धन या मिलके महात्मय शब्द बना है और कि योग से बना है। महात्मा जातिवाचक संज्ञा है और या लगने पर महात्मय यानी भाववाचक संज्ञा बनता है। तो पहले अगर महात्मा भर शब्द होता तो आपका कौन सा हो जाता, यहाँ पे जातिवाचक होता। ठीक है, लेकिन महात्म्य जो लग गया यानी कि या जो जुड़ गया तो यह आपका भाववाचक में आ जाएगा। तो आपका राइट ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का नमन है दोस्तों, सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। उम्मीद है वीडियो बेहतरीन लाजवाब होने वाली है। वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। इनमें से कौन सा शब्द क्रिया से भाववाचक संज्ञा बना है? दोस्तों इनमें से ऐसा कौन सा शब्द है जो क्रिया से भाववाचक संज्ञा बना है? क्या वह आपका विभिन्नता है, निजत्व है, चुनाव है या आपका पारस्परिक है? तो इनमें से स, ऐसा जो शब्द क्रिया से भाववाचक संज्ञा बना हो वह आपका चुनाव है। कैसे दोस्तों?
चुनाव यानी चुनना शब्द एक क्रिया है। चुनाव यानी चुनना शब्द क्या है? एक क्रिया है जिससे चुनाव शब्द बना है। चुनने से ही चुनाव शब्द बना है, इसलिए आपका भाववाचक संज्ञा बना है। किससे बना? तो चुनाव से बना है। ठीक है, राइट ऑप्शन आपका थर्ड हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सिलेक्शन की दृष्टि से सभी संभावित प्रश्न है, आपकी परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं। संस्कृति का विशेषण क्या होने वाला है? तो संस्कृत का विशेषण सांस्कृतिक होगा, संस्कृत होगा, सांस्कृतिक होगा या आपका सांस्कृतिक होगा। तो संस्कृत का विशेषण क्या होगा सभी लोग कमेंट करेंगे। Please follow back comments, try now others options, right choose choose कर लीजिए, सही राइट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो संस्कृत का विशेषण क्या होने वाला है? सांस्कृतिक होने वाला है, सांस्कृतिक। ठीक है, राइट ऑप्शन आपका थर्ड हो जाएगा। साथ ही साथ पंद्रह शिक्षण शास्त्र के प्रश्न लेंगे। पहले व्याकरण के पंद्रह प्रश्न कंप्लीट करेंगे क्योंकि टारगेट तीस में तीस है और सिलेक्शन पाना है तो भाषा लैंग्वेज में अधिकतम मार्क्स लाना पड़ेगा। प्रविशेषण बताते हैं जो दोस्तों प्रविशेषण होते हैं, विशेषण के साथ जो प्रविशेषण होते हुए क्या बताते हैं? विशेषण का भेद, विशेषण का भाव, विशेषणों की संख्या, विशेषता या विशेषणों के गुण। तो प्रविशेषण जो होते हैं दोस्तों वह आपके विशेषणों की विशेषता बताते हैं। जो विशेषण होता है वाक्य में उसकी जो विशेषता होती है वह ही आपका प्रविशेषण कहलाता है। दोस्तों जैसे जो विशेषण विशेषणों को भी विशेषता बतलाते हैं, जो विशेषण विशेषणों की भी विशेषता बतलाते हैं वही आपके प्रविशेषण कहलाते हैं। और जैसे मोहन बहुत सुंदर बालक है, यहाँ बहुत क्या हो जाएगा? प्रविशेषण हो जाएगा। मोहन सुंदर बालक है, मोहन सुंदर है, लेकिन यहाँ पे बहुत सुन, बहुत जो शब्द आ गया क्या हो गया आपका विशेषण की भी विशेषता बता ली गई, यानी प्रविशेषण हो जाएगा। बहुत सुंदर बालक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है कि पशु शब्द से विशेषण बनेगा। दोस्तों पशु शब्द, पशु शब्द से क्या विशेषण बनेगा? पार्श्विक, पशुत्व, पशुता या पशुपन। तो पशु शब्द से विशेषण बन जाएगा पार्श्विक बन जाएगा आपका राइट ऑप्शन पहला फर्स्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख रहे हैं क्या पूछा जा रहा है। नानी कुंवारी मर गई नवासे के नौ नौ ब्याह लोकोक्ति का अर्थ है। अलोकोक्ति दिया गया है, समझेंगे दोस्तों, लोकोक्ति में समझेंगे। नानी कुंवारी मर गई नवासे के नौ नौ ब्याह लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? इस लोकोक्ति का आपका अर्थ हो जाएगा कि दूसरों की संपत्ति से लाभ उठाने वाला। क्या हो जाएगा? नानी कुंवारी मर गई नवासे के नौ नौ ब्याह लोकोक्ति का अर्थ मतलब क्या है कि दूसरों की संपत्ति से लाभ उठाने वालों को ऐसा बोला जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है।
पिताजी जो गीता पढ़ रहे हैं, रेखांकित पद समूह में कौन सा पदबंध है? पिताजी जो गीता पढ़ रहे हैं, अब पढ़ रहे हैं आपका रेखांकित है यहाँ पर, तो यह पद कौन सा पदबंध होगा? क्रिया विशेषण पदबंध है, सर्वनाम पदबंध है, क्रिया पदबंध है या आपका विशेषण पदबंध है? तो पिताजी जो गीता पढ़ रहे हैं, रेखांकित पद में समूह जो पदबंध है वह आपका क्रिया पदबंध है। गीता क्या करें, पढ़ रहे हैं, तो पढ़ना क्या हो गया यहाँ पे, क्रिया हो गया, तो क्रिया पदबंध कहलाएगा। सिंपल सी बात है, समझने वाली बात है, क्योंकि पढ़ रहे हैं यह क्रिया पदबंध है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सभी मित्रों को जय हिंद है, वेलकम, अभिनंदन है दोस्तों। प्रश्न आइए देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य तथा एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य हो वह क्या कहलाता है? दोस्तों जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य हो या आपका एक से अधिक आश्रित उपवाक्य हो तो वह आपका मिश्रित वाक्य कहलाता है। ये सभी लोग नोट कर लेंगे। मिश्रित वाक्य की क्या पहचान है, आप कैसे जानेंगे मिश्रित वाक्य है? जिसमें आपका एक प्रधान उपवाक्य होना चाहिए और तथा एक से अधिक आश्रित उपवाक्य भी होने चाहिए, वह आपका मिश्रित वाक्य कहलाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। इनमें से कौन सा शब्द विदेशी शब्द है? देशज, विदेशी, फारसी, उर्दू, ऐसा भी प्रश्न आता है आपके शिक्षक भर्ती में आता है दोस्तों। बिल्कुल सभी प्रश्न लिए गए हैं जैसे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसा आपका एग्जाम पैटर्न है, क्योंकि ये सभी आपके संभावित प्रश्न हैं या कि या फिर एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, रिपीटेड प्रश्न है यह। तो इनमें से कौन सा शब्द विदेशी शब्द है दोस्तों? तो सभी लोग जानते हैं लोटा, आटा, पेट, ये आपके विदेशी शब्द नहीं है। जो चाकू दिया है ये क्या हो जाएगा आपका विदेशी शब्द हो जाएगा। विदेशी, देशज, ये सभी लोग समझते हैं, विदेशी भाषा, देशज हो गया। ये शब्द आपको जानना बहुत जरूरी है, इनको आपको प्रिपरेशन करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, नॉलेज लेना पड़ेगा। अगला प्रश्न देख रहे हैं, स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव? आपको पता है तद्भव तत्सम से भी प्रश्न आ जाते हैं आपके शिक्षक भर्ती में, तो तद्भव की पहचान करना है। कर्पूर, कर्तव्य, अश्रु, कछुआ। सभी लोग जानते हैं कर्पूर और अश्रु ये आपका क्या है, तत्सम शब्द है दोस्तों। कर्तव्य भी आपका तत्सम शब्द है, लेकिन जो कछुआ यहाँ पे दिया गया है ये आपका तद्भव शब्द हो जाएगा। तो तद्भव क्या हो जाएगा, कछुआ यहाँ पर आपका तद्भव दिया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, दातुन का तत्सम क्या होगा? अब देखिए दातुन क्या है आपका तद्भव शब्द है। दातुन कैसा आपका तद्भव है और इसका तत्सम शब्द बताना है। तत्सम जो संस्कृत से डायरेक्टली आपके हिंदी में बोले जाते हैं या लिखे जाते हैं वो आपके तत्सम शब्द कहलाते हैं। ठीक है दोस्तों, या संस्कृत में जो रूपांतरित होकर आपका फिर हिंदी में बोले जाते हैं वो तद्भव कहलाते हैं। तो दातुन एक तद्भव है, इसका तत्सम शब्द क्या हो जाएगा, तो दंत धावन हो जाएगा। ठीक है, दंत धावन आपका दातुन का तत्सम कहलाया जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या स्क्रीन पर है।
अंग्रेज मूलतः किस भाषा का शब्द है? दोस्तों जो अंग्रेज शब्द होता है यह मूलतः किस भाषा का है? अंग्रेजी का है, हिंदी का है, फ्रांसीसी का है, पुर्तगाली का है। तो सभी बच्चे, सभी जितने भी कैंडिडेट है, पहला ऑप्शन ज़्यादातर मारते हैं। अंग्रेज मूलतः किस भाषा का शब्द है? अंग्रेज तो अंग्रेजी से लगा देते हैं, लेकिन सर्वथा गलत है दोस्तों। अंग्रेज जो अगर मूलतः किस भाषा का शब्द पूछा जाए तो आपको फ्रांसीसी में लगाना है, ठीक है। क्या हो गया? फ्रांसीसी भाषा है यहाँ पे, तो आपका राइट ऑप्शन तीसरा हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मगरमच्छ का स्त्रीलिंग क्या होने वाला है? दोस्तों बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है सिलेक्शन की दृष्टि से, मगरमच्छ का स्त्रीलिंग, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा मादा मगरमच्छ होगा। बहुत से बच्चे मगरमच्छी लगा लेंगे, ठीक है, बहुत से बगैर मगरमच्छानी लगा लेंगे, लेकिन जो राइट ऑप्शन होगा वह होगा मादा मगरमच्छ, यानी मगरमच्छ का स्त्रीलिंग मादा मगरमच्छ हो जाएगा। तो प्रश्न इंपॉर्टेंट है, समझ में आ रहे हो तो वीडियो को लाइक शेयर करते रहें, फीडबैक देते रहें क्या होने वाला है, फीडबैक देखते रहें। दुगनी एनर्जी के साथ क्लास शुरू करते हैं, उसी एनर्जी के साथ क्लास को एंड भी करते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है कि भाववाच्य वाला वाक्य इनमें से कौन है? भाव वाला वाच्य, भाव वाला वाक्य की पहचान करना है तो भाववाच्य वाला वाक्य कौन सा हो जाएगा जिसमें भाव हो। भाव देखिए किसमें है, मालती खाना खाती इसमें कोई भाव नहीं, रमेश खाना खा सकता कोई भाव नहीं, रक्षा दौड़ नहीं सकती नहीं है तो कोई भाव नहीं है, लेकिन हिमेश से दौड़ा नहीं जाता, हिमेश से दौड़ा नहीं जाता, कुछ प्रॉब्लम है, कुछ प्रॉब्लम है, उसके दर्द होगा पैर में, मोच खा गई होगी, तो हिमेश मोच खा गया होगा, तो हिमेश से दौड़ा नहीं जाता। ये भाववाच्य वाला वाक्य कौन सा होगा? हिमेश से दौड़ा नहीं जाता, वो अपना एक भाव प्रकट कर रहा है, ठीक है, नहीं जाता है। और यहाँ पे ये हो सकता कि रक्षा, रक्षा से दौड़ा नहीं जा सकता है, ठीक है, रक्षा से दौड़ा नहीं जा सकता, ये से आ गया ना, तो ये आपका भाववाच्य वाला हो जाएगा, ठीक है। सभी मित्र शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो Jaiswal Coaching Center को जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि Jaiswal Coaching Center जितने भी प्रश्न लाता है दोस्तों, जितने भी प्रश्न यहाँ पर आएंगे, कंसेप्ट आएंगे, क्लासेज होती हैं, आपके एग्जाम पैटर्न पर सिलेक्शन को ध्यान में रहते हुए किया जाता है। अब बात करेंगे hindi pedagogy की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। हिंदी शिक्षण शास्त्र की पंद्रह प्रश्न रहने वाले हैं और इन प्रश्न, पंद्रह प्रश्नों में अधिकतम मार्क अटेंड करने के लिए सभी प्रश्न देखना अनिवार्य है। दूरस्थ शिक्षण में क्या होता है दोस्तों, कल हमने आपसे एक प्रश्न किया था लास्ट का, ए, कल की क्लास का आपका लास्ट क्वेश्चन था कि दूरस्थ शिक्षण में होता है। तो दूरस्थ शिक्षण में स्व अनुदेशन आधारित भी होता है, सभी को शिक्षा पर पहुंच भी होती है और बहुमाध्यम उपागम और छात्र केंद्रित होता है। ये उपर्युक्त सभी हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। ये हमने कनेक्टिविटी बनाने के लिए कल तो हम यहीं से प्रश्न आपसे किए थे और इसके आगे क्योंकि आपको क्लासेस डेली चल रही हैं, लगातार क्लासेज हो रही हैं, क्योंकि सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। सत्य शाश्वत व अपरिवर्तनशील होता है, कथन का कौन सी विधि समर्थन कर, समर्थन करती है? अब आपके शिक्षण शास्त्र के प्रश्न आ गए, ध्यानपूर्वक सभी प्रश्नों को देखिएगा। सत्य शाश्वत व अपरिवर्तनशील होता है। यानी सत्य शाश्वत जो बोलते हैं ना, सत्य शाश्वत हमेशा सत्य होता है। सत्यता यानी कि अब इसको कोई परिवर्तन नहीं कर सकता। जी हाँ, इसको कोई परिवर्तन नहीं कर सकता। ये कथन कौन सी विधि इसका समर्थन करती है? परिवर्तन नहीं कर सकता, यानी कि आपका निगमन विधि का समर्थन करती है। निगमन विधि मतलब क्या होता है? पहले नियम निर्धारित करना। यहाँ पे नियम निर्धारित कर दिया गया है दोस्तों कि सत्य शाश्वत या परिवर्तनशील होता है, यह नियम है, निर्धारित कर दिया गया है, फिक्स है, तो आपका निगमन विधि का समर्थन करती है। अगला प्रश्न आने के पहले वीडियो को लाइक शेयर कर देंगे। सभी प्यारे मित्र जितने भी मेरे सब्सक्राइब करके भाई बहन आए उन सभी को मेरा दिल से धन्यवाद है, दिल से शुक्रिया है और वेलकम है शिक्षक भर्ती के प्लेटफॉर्म पर, online classes पर, यूट्यूब की क्लासेस पर, Jaiswal Coaching Center पर। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर अगला प्रश्न पेश कर रहा हूँ। स्क्रीन पर आ चुका है कि भारत में अभिक्रमित अन्वेषण का प्रसार हुआ। दोस्तों हमारे भारत में, इंडिया में, हिंदुस्तान में अभिक्रमित अन्वेषण का प्रसार कब हुआ था? 1950, 1970, 73, 63। तो भारत में अभिक्रमित अन्वेषण का प्रसार सन 1963 में हुआ था, यानी कि 1963 में हुआ था। सभी लोग नोट कर लेंगे, सभी लोग नोट कर लेंगे। अगला प्रश्न आ चुका है स्क्रीन पर, लाजवाब प्रश्न है। सही क्रम में कौन सी अभिक्रमित अन्वेषण की क्रिया है? अब हमें जो अभिक्रमित अन्वेषण की जो आपके पिछला क्वेश्चन था क्या प्रसार कब हुआ, तो 1963 यानी उन्नीस में हुआ। इसका सही क्रम बताना है, सही क्रम क्या होगा। ठीक है, यहाँ पे सभी दिया गया है। तो सही क्रम में कौन सी अभिक्रमित अन्वेषण क्रिया है? पहले होता है read, write, checks, advance test. Read करना, पढ़ना, लिखना, चेक करना, फिर आपके एडवांस टेस्ट होगा। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा कि अभिक्रमित अन्वेषण क्रिया हो रही है, ये पहला option, read, write, checks and advance test. चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया स्क्रीन पर है। प्रश्न लाजवाब है, वीडियो को लाइक शेयर करते रहेंगे क्योंकि एनर्जी कायम रखना है दोस्तों, सिलेक्शन तक एनर्जी कायम रखना है, बरकरार रखना है। और ये सभी लोग आप लोग मोटिवेट करते रहें, सर को मोटिवेट करें, अपने इस ग्रुप को, अपने इस परिवार को मोटिवेट करते रहें। बाह्य और रेखीय अभिक्रमित अन्वेषण का विकास किया। दोस्तों जो आपके बाह्य और रेखीय अभिक्रमित अन्वेषण है, इसका विकास किसने किया था? स्किनर ने, स्पेंसर ने, लॉरेंसन ने या पॉल ने किया था? तो बाह्य और रेखीय अभिक्रमित अन्वेषण का विकास करने वाले आपके महान वैज्ञानिक स्किनर हैं। पहला ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। दल शिक्षण, जिसे टीम टीचिंग बोलते हैं, दल शिक्षण जो होता है टीम टीचिंग बोलते हैं, विधि का श्री गणेश हुआ कहाँ पर हुआ था? बेहतरीन लाजवाब सिलेक्शन की दृष्टि से संभावित प्रश्न है, बेहतरीन, बहुत बार पूछा गया है दोस्तों कि दल शिक्षण यानी टीम टीचिंग विधि का श्री गणेश यानी कि प्रारंभ कहाँ पर हुआ था सर्वप्रथम?
भारत में, जापान में, इंग्लैंड में, अमेरिका में, यानी कि यूएसए में। तो दच दल शिक्षण यानी टीम टीचिंग विधि का श्री गणेश आपके अमेरिका में हुआ था। नोट कर लेंगे सभी प्यारे मित्र शिक्षक बंधु। शिक्षक बनना चाहते हैं, Jaiswal Coaching Center को जरूर ज्वाइन कर ले, क्योंकि यहाँ पर जो प्रश्न होते हैं वही पर सिलेक्शन होता है, वही आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि एग्जाम पैटर्न पर यहाँ सभी प्रश्नों को कराया जाता है। सिलेक्शन में ध्यान रहकर रखकर यहाँ पे प्रश्न को कराया जाता है। संभावित प्रश्न होते हैं या रिपीटेड प्रश्न होते हैं। प्रश्न देख लेते हैं अगला, अमरूद सिखाने के लिए किस अधिगम का प्रयोग किया जाना? बच्चों में अगर आपको अमरूद सिखाना है बच्चों को, तो किस अधिगम का प्रयोग किया जाना सर्वथा उचित रहेगा, या आप शिक्षक होने के नाते, भावी अध्यापक अध्यापिका होने के नाते आप किसका प्रयोग करेंगे, किस अधिगम का प्रयोग करेंगे? शब्द कार्ड, वर्ण कार्ड, अमरूद का चित्र प्रस्तुत करेंगे या मात्रा कार्ड? तो बच्चों अमरूद हमें सिखाना है, ये हमें अमरूद बताना है, ठीक है। अमरूद अगर हमें बच्चों को बताना है कि ये अमरूद है, ठीक है, तो बच्चों को क्या करना पड़ेगा, अमरूद का चित्र बना देंगे। और क्या, अमरूद का जब हम चित्र बना देंगे तो बच्चे समझ जाएंगे कि ये अमरूद है। चित्र बनाकर उसको ए, बताना चाहिए। तो अधिगम क्या होगा, अमरूद का चित्र बनाना अधिगम हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। करिकुलम की रचना में प्रमुखतः ध्यान रखा जाता है। अब सभी लोग नोट कर लेंगे। करिकुलम, करिकुलम की जो रचना होती है दोस्तों, इनमें प्रमुखतः ध्यान रखा जाता है। बालक पर रखा जाता है, शिक्षक पर रखा जाता है, समाज पर रखा जाता है, या दोस्तों आपके परिवार पर रखा जाता है। दोस्तों जल्द ही इन्वायरमेंट की क्लास शुरू होने वाली है, विथ मैथ की क्लास शुरू होगी। अभी आपकी तीन क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। भाषा की क्लासेस दोनों चल रही हैं, एक आपकी चल रही है सीडीपी बाल विकास की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये क्लास ख़त्म होने के बाद आपको इन्वायरमेंट प्लस आपके गणित यानी कि मैथमेटिक्स बेसिक प्लस pedagogy शिक्षण शास्त्र की क्लासेस चलेंगी। तो सिलेक्शन के लिए सभी क्लासेज इंपॉर्टेंट है, पूरा सिलेबस इंपॉर्टेंट है। तो करिकुलम की रचना में प्रमुखतः ध्यान रखा जाता है तो बालक का ध्यान रखा जाता है। सभी लोग नोट कर लेंगे, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। ध्वनि शब्द एवं वाक्य रचना का ज्ञान हिंदी शिक्षण में कुछ ए, किस उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं? दोस्तों ध्वनि शब्द एवं वाक्य रचना ध्यान रखिएगा, ध्वनि शब्द एवं वाक्य रचना का जो ज्ञान है हिंदी शिक्षण में किस उद्देश्य के अंतर्गत आता है? तो यह आपके ज्ञानात्मक उद्देश्य के अंतर्गत आता है। ध्वनि शब्द एवं वाक्य रचना का ज्ञान हिंदी शिक्षण में ज्ञानात्मक उद्देश्य के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न देख लेंगे। अगला प्रश्न आ चुका है। जय हिंद, वंदे मातरम सभी मित्रों को। दोस्तों सभी मित्र, ये परिवार है, आप सभी लोग मेरे लिए क्या मायने रखते हैं, बहुत बड़ा है दोस्तों, क्योंकि ये परिवार है और परिवार आप लोगों से है। आप लोगों को लाइक, प्रेम, स्नेह, शेयर जो भी है, जितना चाहे परिवार को बड़ा कर सकते हैं, ये आप लोगों का काम है, ये आप लोगों का टीम वर्क है दोस्तों। करते रहें, शेयर करते रहें और बेहतरीन से यहाँ पे स्टडी मटेरियल आपको मिलती रहेगी और अगले साल एक सरकारी सीट अध्यापक के तौर पर आपकी नियुक्ति होगी दोस्तों। भाषा शिक्षण कैसा होना चाहिए, सभी लोग कमेंट करेंगे। भाषा शिक्षण औपचारिक होना चाहिए, अनौपचारिक होना चाहिए, निरौपचारिक होना चाहिए, ये सभी होने चाहिए। तो दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा भाषा शिक्षण आपका अनौपचारिक होना चाहिए। कैसा? भाषा शिक्षण आपका अनौपचारिक भाषा शिक्षण होना चाहिए। दोस्तों स्वास्थ्य ठीक नहीं है फिर भी क्लासेस चलती रहेंगी। मौन वाचन कब शुरू करना चाहिए दोस्तों, राइट ऑप्शन देख लेते हैं। मौन वाचन जो है कब शुरू करना चाहिए, कक्षा तीन से, कक्षा छः से, कक्षा दस से या कक्षा आठ से। तो मौन वाचन यानी मन ही मन पढ़ना तो कक्षा तीन से शुरू कर देना चाहिए बालकों में। राइट ऑप्शन आपका पहला हो जाएगा। और शिक्षक भर्ती में दोस्तों मध्य प्रदेश का नंबर वन बन चुका है। ये आप लोगों का प्रेम, स्नेह और श्रद्धा है दोस्तों, यही श्रद्धा है, माता रानी की कृपा है। सभी मित्रों को जय माता दी। अगला प्रश्न आ चुका है, छोटे बालकों में परियों की कहानी से क्या होगा? छोटे बालकों को जब हम परियों की कहानी सुनाते हैं तो बच्चों में क्या होता है? उनकी कल्पना शक्ति का विकास होता है, चिंतनशीलता का विकास होता है, या कौशल विकास का होता है, या कुछ भी नहीं होता। दोस्तों छोटे बालकों में जब भी परियों की कहानी सुनाते हैं, माताएं ज़्यादातर सुनाती हैं, बच्चे जिद करते हैं परियों की कहानी सुनने के लिए। परियों की कहानी जब भी उनको सुनाते हैं तो बच्चों में क्या होता है, उनकी कल्पना शक्ति का विकास होता है कि कल्पना भी कर सकती हैं कि ऐसे परियां थी, ऐसे वो कहानी थी, वो कल्पना में चले जाते हैं, उनकी कल्पना शक्ति का विकास होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, लिंगुआ फोन कैसा शैक्षिक उपकरण है? सभी लोग कमेंट करेंगे। सभी दोस्तों को, सभी लोग भाभी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, जितने मेरे भाई सब्सक्राइबर करके आए भैया, सभी भाई बहन को नमन है, दिल से धन्यवाद है दोस्तों। लिंगुआ फोन कैसा शैक्षिक उपकरण है? दृश्य श्रव्य, दृश्य श्रव्य या कोई नहीं? राइट ऑप्शन चूज करेंगे। लिंगुआ फोन दोस्तों आपका एक श्रव्य शैक्षिक उपकरण है। कैसा है? श्रव्य शैक्षिक उपकरण उपकरण हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, स्पष्टीकरण किसके अंतर्गत आता है दोस्तों? स्पष्टीकरण जो होता है आदर्श वाचन के अंतर्गत आता है, अनुकरण वाचन के अंतर्गत आता है, पुनरावृत्ति के या प्रस्तुतिकरण के। तो स्पष्टीकरण जो होता है दोस्तों वह आपके प्रस्तुतिकरण में के अंतर्गत आता है। किसके कारण होता है? स्पष्टीकरण आपका प्रस्तुतिकरण के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, बुलेटिन बोर्ड क्या है दोस्तों? बुलेटिन बोर्ड एक दृश्य है, श्रव्य है, दृश्य श्रव्य दोनों है या सभी हो जाएगा। तो बुलेटिन बोर्ड आपका क्या हो जाएगा? एक दृश्य कहलाएगा। बुलेटिन बोर्ड क्या है? यहाँ पर एक दृश्य होता है, बोर्ड होता है, इस पर लिख देंगे तो क्या बच्चे देखते हैं, तो क्या हो जाएगा? यह दृश्य में आ जाएगा। तो पहला ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। जितने भी मेरे भाई मेरे भाई बहन हैं, आप लोग सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएँ हैं, अभी तक भी आपने चैनल को ज्वाइन सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करें, क्योंकि यहाँ पर जो प्रश्न होंगे सभी सिलेक्शन वाले प्रश्न होंगे, एग्जाम में संभावित प्रश्न होंगे या रिपीटेड प्रश्न होंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, लास्ट प्रश्न है आपका इस क्लास का। दोस्तों एस I Q U का अर्थ क्या होता है? इसका फुल फॉर्म यहाँ पे आपको बताना है। एस I Q U का क्या अर्थ होता है? तो पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है आपका कि state institute for quality education होता है। एस I Q U का अर्थ क्या होता है? State institute for quality education. First option सही हो जाएगा। इसका पूरा फुल नेम है जो आपके ऐसा भी प्रश्न आता है एग्जाम में पूछा जा सकता है। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब कर लिया होगा, तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी का इस परिवार का हिस्सा बनने के लिए, सदस्यता हासिल करने के लिए, क्योंकि ये शिक्षकों का परिवार है, किसी एक का परिवार नहीं है, आप लोगों का परिवार है। आप लोग लाइक शेयर करते रहें दोस्तों, और जितने भाई बहन अभी भी नहीं किए हैं दोस्तों आज भी कर लें, अब भी टाइम है। सिलेक्शन में अभी काफ़ी दिन बाकी है, सिलेक्शन की प्रोसेस है कि इस परिवार का पहले हिस्सा बने। दोस्तों जब भी कोई बच्चा विद्यालय जाता है, जब भी कोई बच्चा विद्यालय जाता है तो उसे दोस्ती करनी पड़ती है। वो एक परिवार होता है बच्चे का, विद्यालय एक परिवार होता है दोस्तों। जी हाँ, जब विद्यालय एक परिवार होता है जहाँ वह शिक्षा दीक्षा सब कुछ ग्रहण करता है, संस्कार ग्रहण करता है, सब कुछ वहाँ पे ग्रहण करता है दोस्तों, तो वह भी है। जब आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें मिल रही हैं, नॉलेज मिल रहा है, क्योंकि आप लोग, मैं जानता हूँ सभी लोग ज्ञानी हैं, विद्वान हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएँ, शिक्षक शिक्षिकाएँ आप लोग दोस्तों, आप सभी को नमन है। लेकिन अगर कुछ भी ज्ञान मिल रहा है तो ज़रूर शेयर लाइक करते रहें, सपोर्ट करते रहें, इस परिवार को बड़ा करते रहें। और जायसवाल सर की तरफ से आप सभी को नमन है दोस्तों, प्रणाम है सभी आपके भावी अध्यापक शिक्षक शिक्षिकाओं को। जय हिंद दोस्तों।